तो आज का जो हमारा यहाँ पे टॉपिक है वो है हमारा यहाँ पे Circulatory System. तो Circulatory System जो बेसिकली होता है वो यहाँ पे क्या होता है, ट्रांसपोर्ट सिस्टम होता है। इसको हम यहाँ पे ट्रांसपोर्ट सिस्टम क्यों कहते हैं? इसलिए कहते हैं क्योंकि यहाँ पे होता क्या है, जो ब्लड होता है वो एक जगह से दूसरी जगह जाता है। तो यहाँ पे ट्रांसपोर्ट का मतलब भी वही हुआ कि कोई चीज़ होती है जिसको हम यहाँ पे एक जगह से दूसरी जगह पर ले जाते हैं, इसलिए इसको हम यहाँ पे ब्लड Circulatory System भी बोलते हैं। तो जो हमारा यहाँ पे ब्लड Circulatory System होता है वो एक जगह से दूसरी जगह जो यहाँ पे चीज़ें ले जाता है वो यहाँ पे होती हैं, फूड होता है, वाटर होता है, ऑक्सीजन होता है, जो कि हमारे सारे बॉडी पार्ट्स पे पहुँचाता है। तो यहाँ पे हमारी एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ थी जो कि हमारे यहाँ पे क्या था, वेस्ट मटेरियल था। तो वेस्ट मटेरियल भी हमारे यहाँ पे क्या होता है, ब्लड में फ्लो करता है। जैसे कि हमारे यहाँ पे फूड, वाटर, ऑक्सीजन जब यहाँ पे सारे बॉडी पार्ट्स यूज़ कर लेते हैं तो वहाँ से कुछ वेस्ट प्रोडक्ट भी निकलता है। जो वेस्ट प्रोडक्ट निकलता है वो यहाँ पे क्या होता है, सी ओ टू होता है, यूरिया होता है और बाकी कुछ चीज़ें होती हैं। तो जो हमारा यहाँ पे सी ओ टू होता है वो यहाँ पे क्या होता है, जब हम ब्रीथ आउट करते हैं, जब हम यहाँ पे सांस को छोड़ते हैं तो वहाँ से हमारा कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकल जाता है। तो अगर मैं यहाँ पे ह्यूमन Circulatory System को डिफाइन करना चाहूँ तो हम इस प्रकार से उसको डिफाइन कर सकते हैं। The blood circulatory system makes food, water and oxygen available to every parts of the body and helps in removing waste materials of the body like C O two etcetera. तो ये हमारे यहाँ पे क्या हो गई, Circulatory System की डेफिनेशन हो गई। अगर यहाँ पे क्वेश्चन पूछता है कभी यहाँ पे एग्जाम में तो आप इसको यहाँ पर लिख सकते हैं। अब मैं यहाँ पे आपको बता देता हूँ कि ह्यूमन Circulatory System में यहाँ पे क्या-क्या होता है। एक तो हमारे यहाँ पे ब्लड होता है, HEART होता है और blood vessels होते हैं। अब इनको यहाँ पे क्या करेंगे, डिटेल्स में पढ़ेंगे कि यहाँ पे ब्लड क्या चीज़ होती है और उसके यहाँ पे कंपोनेंट्स के बारे में पढ़ेंगे। फिर HEART के बारे में पढ़ेंगे कि HEART वहाँ पे कैसे काम करता है और वो कैसे यहाँ पे ब्लड पहुँचाता है। फिर उसके बाद हम यहाँ पे blood vessels की बात करेंगे। Blood vessels यहाँ पे जो नसें होती है उनकी बात हो रही है। तो उससे पहले मैं आपको यहाँ पे बताना चाहूँगा जो हमारे यहाँ पे blood vessels में जो नसें होती हैं, जैसे कि यहाँ पे veins, arteries और HEART इस डायग्राम में आपको दिख रहा होगा। तो जो हमारे यहाँ पे veins होती है वो यहाँ पे आपको ब्लू कलर की दिख रही है और जो हमारे यहाँ पे arteries होती है वो हमारे यहाँ पे क्या होती है, रेड कलर की इस डायग्राम में शो कर रखी है। और जो हमारा HEART है ये आपको दिख ही रहा है। तो ये डायग्राम लगाने का यही मकसद था, तो मैं आपको बता सकूँ जो यहाँ पे veins और arteries है वो यहाँ पे कौन से कलर में शो करते हैं। अब हम चलते हैं यहाँ पे ह्यूमन Circulatory System के पहले पार्ट्स की तरफ, जो कि यहाँ पे क्या था, हमारा ब्लड था। उसके बारे में हम यहाँ पे डिटेल्स में पढ़ लेते हैं। तो अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं ब्लड की। तो सबसे पहले जो यहाँ पे होता है, जो ब्लड होता है वो हमारा यहाँ पे रेड कलर का क्यों होता है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये पूछेगा। वो रेड कलर का इसलिए होता है क्योंकि वहाँ पे क्या होता है, हीमोग्लोबिन प्रेजेंट होता है, जो कि वहाँ पे क्या करता है, रेड पिगमेंट होता है। रेड पिगमेंट माने यहाँ पे एक तरह से कलर की ही बात हो रही है। पिगमेंट माने यहाँ पे क्या होता है, कलर होता है, जो उसको कलर प्रोवाइड करता है।
तो वहाँ पे रेड कलर कौन प्रोवाइड करता है ब्लड को? हीमोग्लोबिन प्रोवाइड करता है। और जो हमारे यहाँ पे हीमोग्लोबिन होता है वो यहाँ पे एक और चीज़ कैरी करके चलता है, वो है यहाँ पे क्या? ऑक्सीजन। और हीमोग्लोबिन किस में पाया जाता है? RBC में पाया जाता है, जो कि यहाँ पे क्या है? रेड ब्लड सेल्स हैं। तो यहाँ पे मैं आपको हीमोग्लोबिन की स्पेलिंग बता देता हूँ, बहुत से बच्चे यहाँ पे गलत लिख देते हैं। तो यहाँ पे क्या होता है, जो यहाँ पे रेड ब्लड सेल्स होता है उसमें यहाँ पे क्या होता है? हीमोग्लोबिन होता है। तो वहाँ पे जो रेड ब्लड सेल्स है वो यहाँ पे रेड इसलिए होता है क्योंकि उसमें रेड पिगमेंट प्रेजेंट होता है, वो भी यहाँ पे क्या होता है? हीमोग्लोबिन की वजह से ही होता है। तो मैं यहाँ पे इसकी स्पेलिंग लिख देता हूँ, H A E M O G L O B I N. तो ये हमारे यहाँ पे क्या होगी? हीमोग्लोबिन की स्पेलिंग होगी। तो हमारा यहाँ पे जो ब्लड था उसका सेंट्रीफ्यूगेशन करने के बाद यहाँ पे क्या हमारे चार कंपोनेंट्स निकले, PLASMA, WBC जिसको हम यहाँ पे व्हाइट ब्लड सेल्स कहते हैं, PLATELETS, और यहाँ पे जो हमारा फोर्थ है वो हमारा यहाँ पे क्या है? RBC. तो यहाँ पे कुछ परसेंटेज दे रखी हैं, ये यहाँ पे आगे पीछे भी हो सकती है, मोस्ट एक्यूरेट परसेंटेज यही होती हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे बात कर लेता हूँ PLASMA की। तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि जो PLASMA का कलर है वो हमारा यहाँ पे क्या है? येलो कलर है। इसको हम यहाँ पे पेल येलो भी बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं यहाँ पे इसको? पेल येलो भी बोल सकते हैं। तो मोस्टली आप येलो भी लिखोगे तो यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। ये जो हमारे यहाँ पे क्या होता है, जो चिपचिपा पदार्थ होता है वो हमारे यहाँ पे क्या होता है? PLASMA होता है। तो एक तरह का ये स्टिकी लिक्विड होता है और इसमें जो होता है 90% वाटर होता है और 3.5% क्या होता है हमारे यहाँ पे कॉमन सॉल्ट होता है। क्या होता है? 3.5% कॉमन सॉल्ट होता है। तो PLASMA का जो हमारा यहाँ पे इंपॉर्टेंट काम क्या होता है, वो यहाँ पे जो डिजॉल्व सबस्टेंस होते हैं और जो वाटर होता है उसको वहाँ पे एक पार्ट से दूसरे पार्ट में क्या करता है, ले जाता है। जैसे कि यहाँ पे डिजॉल्व सबस्टेंस की बात करूँ तो हमारा यहाँ पे क्या हो गया, डाइजेस्टेड फूड हो गया, जो हमारा वहाँ पे खाना पचता है और उसमें जो यहाँ पे प्रोटीन और ये सारी चीज़ें निकलती हैं वो यहाँ पे क्या करता है, एक पार्ट से दूसरे पार्ट में क्या करता है, उसको पहुँचाता है। तो कभी-कभी यहाँ पे एक क्वेश्चन भी पूछ लेता है कि PLASMA का यहाँ पे क्या काम होता है, तो यहाँ पे पूछ सकता है what is the function of plasma. तो आप इसको यहाँ पे कैसे लिखेंगे इंग्लिश में वो मैं आपको बता देता हूँ। Plasma carries water and dissolve substance such as digested food and waste products from one part to another part in the body. तो होप आपको ये वाला क्वेश्चन का आंसर आप दे पाओगे। अब मैं यहाँ पे बात कर लेता हूँ RBC की। RBC मतलब यहाँ पे किसकी बात हो रही है, रेड ब्लड सेल्स की बात हो रही है। कंफ्यूज मत होना, कभी-कभी यहाँ पे शॉर्ट फॉर्म में ही पूछ लेता है व्हाट इज RBC, तो इसका मतलब वो यहाँ पे रेड ब्लड सेल्स की बात कर रहा है। तो जो यहाँ पे रेड ब्लड सेल्स होता है वो यहाँ पे क्या काम करता है, वो यहाँ पे एक पार्ट से दूसरे पार्ट में क्या करता है, ऑक्सीजन कैरी करता है। मतलब जो RBC का काम होता है वो यहाँ पे क्या करता है, पूरे बॉडी पार्ट्स में ऑक्सीजन पहुँचाने का काम करता है। कैसे करता है, क्योंकि जो RBC में क्या प्रेजेंट होता है, हीमोग्लोबिन प्रेजेंट होता है, जो कि ऑक्सीजन को कैरी करता है और वो ही यहाँ पे क्या करता है, एक पार्ट से दूसरे पार्ट पर पहुंचाता है।
हीमोग्लोबिन की ही वजह से जो हमारा यहाँ पे रेड ब्लड सेल्स है वो यहाँ पे क्या होता है, रेड होता है, क्योंकि हीमोग्लोबिन में यहाँ पे क्या होता है, रेड पिगमेंट प्रेजेंट होता है, जो कि वो वहाँ पे उसको रेड कलर प्रोवाइड करता है। ये मैं आपको यहाँ पे पहले भी बता चुका हूँ। और मैं आपको यहाँ पे एक और चीज़ बता सकता हूँ, अगर यहाँ पे, अगर यहाँ पे हीमोग्लोबिन की हमारी बॉडी में डिफिशियंसी हो गई, कमी आ गई, तो जो यहाँ पे RBC क्या काम करता था, एक पार्ट से दूसरे पार्ट में ऑक्सीजन पहुंचाता था, तो बेसिकली वो यहाँ पे हीमोग्लोबिन ही पहुंचाता था। अगर इसकी डिफिशियंसी आएगी तो ऑक्सीजन सारे बॉडी पार्ट्स में नहीं पहुंच पाएगा। अब मैं यहाँ पे बात कर लेता हूँ WBC की। अब WBC यहाँ पे किसकी बात हो रही है, वाइट ब्लड सेल्स की बात हो रही है। तो वाइट ब्लड सेल्स का हमारे बॉडी में सबसे इंपॉर्टेंट रोल होता है। उसका यहाँ पे क्या रोल होता है, उसका यहाँ पे रोल होता है बैक्टीरिया से लड़ने का। किससे लड़ने का, बैक्टीरिया हो गए, जर्म्स हो गए, और हमारे बॉडीज में एंटीबॉडीज बनाने का। और वो एंटीबॉडीज किससे लड़ते हैं, इन्फेक्शन से लड़ते हैं। और ये जो WBC सेल्स होते हैं ये वहाँ पे क्या करते हैं, बैक्टीरिया और जर्म्स को वहाँ पे खा के मार देते हैं। तो इसलिए यहाँ पे WBC काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर हमारे शरीर में कोई बीमारी घुसती है तो सबसे पहले उन्हें WBC लड़ते हैं और उनको वहाँ पे ख़त्म करते हैं, और वो वहाँ पे एक तरह का एंटीबॉडीज़ का काम करते हैं जो कि यहाँ पे इन्फेक्शन से लड़ते हैं। अगर WBC बॉडी में नहीं होगी तो इन्फेक्शन से कौन लड़ेगा और हम किसी भी बीमारी का आसानी से शिकार बन सकते हैं। अब मैं यहाँ पे बात कर लेता हूँ PLATELETS की। तो PLATELETS की भी हमारे बॉडी में सबसे इंपॉर्टेंट रोल होता है। इसका रोल यहाँ पे क्या होता है, जैसे कि हम यहाँ पे गिर जाते हैं, गिरने के बाद हमारे यहाँ पे घुटनों में या कहीं पे चोट लग जाती है, चोट लगने के बाद वहाँ पे क्या होता है, खून निकलता है। खून निकलने के थोड़ी देर बाद वहाँ पे क्या होती है, क्लोटिंग होनी स्टार्ट हो जाती है, मतलब वो जो होता है वो वहाँ पे जमना स्टार्ट हो जाता है, मतलब उसके बाद वहाँ पे खून अपने आप रुक जाता है। जो खून अपने आप रुक के वहाँ पे क्लोटिंग करता है वो किसकी वजह से हो पाती है, वो यहाँ पे PLATELETS की वजह से ही हो पाती है। अगर वहाँ पे PLATELETS नहीं होगा तो वो वहाँ पे क्या होगा, खून बहता रहेगा और ऐसे ही बहते बहते वहाँ पे इंसान मर जाएगा। तो इसलिए यहाँ पे PLATELETS का काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल होता है ब्लड क्लोटिंग करने में। तो यहाँ पे आप सिंपल लिख सकते हो PLATELETS में, the blood clot is form due to the presence of the cells called platelets in the blood. तो अगर यहाँ पे ब्लड में PLATELETS नहीं होंगे तो ब्लड क्लोटिंग नहीं होगी। अगर खून वहाँ पे रुकेगा ही नहीं तो इंसान वहाँ पे ख़त्म हो सकता है। क्योंकि कभी-कभी वहाँ पे क्वेश्चन पूछ लेता है कि अगर हमारे बॉडी में PLATELETS नहीं होंगे तो वहाँ पे क्या होगा। तो आप यहाँ पे सिंपल ये लिख सकते हो, if there were no platelets in the blood then bleeding caused by a cut from an injury would not stop. This may cause loss of too much blood from the body of a person leading to death.
तो अगर वहाँ पे क्या होगी, PLATELETS नहीं होगी तो इंसान वहाँ पे क्या करेगा, खून को रोक ही नहीं पाएगा, खून तो वहाँ पे बहता रहेगा। तो खून अगर हमारे बॉडी में ज़्यादा मात्रा में निकल जाएगा तो इंसान वहाँ पे क्या होगा, मर जाएगा। तो इसलिए यहाँ पे PLATELETS काफ़ी ज़रूरी होते हैं। तो अब मैं यहाँ पे बात कर लेता हूँ oxygenated blood की एंड deoxygenated blood की। तो वो ब्लड जो यहाँ पे ऑक्सीजन को कैरी करते हैं वो यहाँ पे कौन से ब्लड होते हैं, oxygenated blood होते हैं। और जो यहाँ पे जो यहाँ पे वेस्ट मटेरियल जैसे कि यहाँ पे सी ओ टू को कैरी करके चलते हैं वो ब्लड यहाँ पे क्या होते हैं, deoxygenated blood होते हैं। तो जो यहाँ पे ऑक्सीजन कैरी करते हैं ब्लड उनको यहाँ पे सिंपल oxygenated blood बोला जाता है। और जो यहाँ पे वेस्ट मटेरियल जैसे कि सी ओ टू कैरी करके चलते हैं वो यहाँ पे क्या होते हैं, deoxygenated blood कहलाए जाते हैं। होप आपको यहाँ पे दोनों के बीच में अंतर समझ में आ गया होगा। तो मैं आपको यहाँ पे बताना चाहूँगा जो oxygenated blood होता है वो यहाँ पे क्या होता है, ब्राइट रेड कलर का होता है। इसका मतलब वो थोड़ा यहाँ पे लाइट रेड होता है। और जबकि जो यहाँ पे deoxygenated blood होता है वो यहाँ पे क्या होता है, डार्कर होता है। इसका मतलब वो यहाँ पे क्या होता है, थोड़ा डार्क कलर का होता है। तो यहाँ पे कुछ डिफरेंस आप लिख सकते हो। तो अब मैं यहाँ पे बात कर लेता हूँ HEART के बारे में और उसको यहाँ पे डिटेल डिस्कस कर लेते हैं। तो जो हमारा HEART है वो एक तरह का पंप के तरीके काम करता है और वो पंप करके क्या करता है, ब्लड को बाकी बॉडी पार्ट्स में पहुंचाता है। तो अगर इसको मैं सिंपल डिफाइन करना चाहूँ तो यहाँ पे क्या कर सकते हैं, the heart is an organ which pumps blood to all the parts of our body. तो ये सारे बॉडी पार्ट्स में कैसे पंप करता है ब्लड को, इसको हम यहाँ पे डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ इसके कुछ बेसिक चीज़ें। और जो हमारा HEART होता है वो हमारा कहाँ होता है, लेफ्ट साइड होता है और वो एक मुट्ठी के बराबर होता है। और मुट्ठी को हम यहाँ पे इंग्लिश में फिस्ट बोलते हैं। और जो हमारा HEART होता है उसको हम बोला जाता है कि वो हमारे किसके बराबर होता है, एक मुट्ठी के बराबर। तो HEART जो होता है वो स्पेशल मसल से मिलके बना होता है और उस मसल का जो नाम होता है वो यहाँ पे क्या होता है, कार्डियक मसल होता है। किस मसल से मिलके बना होता है, कार्डियक मसल से मिलके बना होता है। जो एक तरह का यहाँ पे क्या होता है, सॉलिड मसल नहीं होता। कार्डियक मसल जो होता है वो यहाँ पे क्या होता है, सॉलिड मसल नहीं होता, वो थोड़ा सॉफ्ट होता है और इसके अंदर यहाँ पे क्या होता है, होलो होता है, जिसकी वजह से वो बाकी चीज़ें फंक्शन कर पाता है। इसका मतलब जो HEART होता है वो अंदर से पूरा भरा हुआ नहीं होता, वो थोड़ा सा खाली रहता है, इसलिए उसको यहाँ पे क्या बोला गया है, वो यहाँ पे क्या है, होलो है। अब मैं यहाँ पे बात कर लेता हूँ इसके कंपार्टमेंट्स के बारे में। तो इसमें यहाँ पे क्या होते हैं, चार कंपार्टमेंट्स होते हैं। क्या होते हैं इसमें, चार कंपार्टमेंट्स होते हैं, जिनको यहाँ पे क्या बोला गया है, चैम्बर्स बोला गया है। जो इसमें यहाँ पे चार कंपार्टमेंट्स होते हैं, जो इसमें यहाँ पे क्या है, चार कंपार्टमेंट्स हैं, उनको यहाँ पे क्या बोला गया है, चैम्बर्स बोला गया है। क्या बोला गया है इनको, चैम्बर्स बोला गया है। तो इसके यहाँ पे क्या होते हैं, ऊपर के दो चैम्बर होते हैं, उनको यहाँ पे क्या बोला गया है, ऑट्रियम बोला गया है। तो यहाँ पे आपको दो डायग्राम दिख रहे होंगे, एक यहाँ पे थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड डायग्राम है, इसको मैंने यहाँ पे एक सिंपल डायग्राम में यहाँ पे दिखा रखा है। तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा एक लेफ्ट ऑट्रियम है और एक यहाँ पे राइट ऑट्रियम है। अब मैं यहाँ पे बात कर लेता हूँ इसके दो नीचे के चैम्बर्स की। यहाँ पे दो चैम्बर जो नीचे के होते हैं उनको यहाँ पे क्या बोला गया है, वेंट्रिकल्स बोला गया है। जैसे कि आपको यहाँ पे दिख रहा होगा राइट वेंट्रिकल और लेफ्ट वेंट्रिकल, ये आपको यहाँ पे भी दिख रहा होगा इस डायग्राम में। जैसे कि यहाँ पे हमारा क्या है, लेफ्ट वेंट्रिकल है और इधर हमारे यहाँ पे क्या है, राइट वेंट्रिकल है। अब मैं यहाँ पे इसके कुछ कनेक्शन और नेटवर्क के बारे में बताना चाहूँगा। जैसे कि आपको यहाँ पे दिख रहा होगा जो हमारे यहाँ पे लेफ्ट ऑट्रियम है वो हमारे यहाँ पे किससे कनेक्टेड होता है, वो हमारे यहाँ पे पल्मोनरी वेन से कनेक्टेड होता है, जिसमें oxygenated blood क्या करती है, फ्लो करती है। तो लंग्स में यहाँ पे क्या होती है, छोटी छोटी capillaries होती है, यहाँ पे भी ब्लड फ्लो करता है। तो लंग्स यहाँ पे क्या करता है, बाहर की साइड से क्या करता है, ऑक्सीजन लेता है। तो जो यहाँ पे ऑक्सीजन लेता है वो कहाँ पर जाती है, पल्मोनरी वेन में जाती है, और उसी को हम यहाँ पे क्या बोलते हैं, oxygenated blood बोलते हैं। तो अभी तक इसको यहाँ पे किसी बॉडी ऑर्गन्स ने यूज नहीं किया, तो इसलिए यहाँ पे अभी तक ये oxygenated blood ही रहेगा। तो जो लेफ्ट ऑट्रियम है वो हमारे यहाँ पे किससे कनेक्टेड है, वो हमारे यहाँ पे पल्मोनरी वेन से कनेक्टेड है। और जो oxygenated blood आता है वो कहाँ से आ रहा है, हमारे लंग्स से आ रहा है। और जो यहाँ पे इसका लोअर साइड है वो हमारे यहाँ पे क्या है, लेफ्ट वेंट्रिकल है। क्या है हमारे यहाँ पे, लेफ्ट वेंट्रिकल। और वो यहाँ पे किससे कनेक्टेड है, वो हमारे यहाँ पे मेन आर्टरी से कनेक्टेड है। किससे कनेक्टेड है, मेन आर्टरी से। इसको यहाँ पे ऑर्टा भी बोलते हैं और इसमें भी ऑक्सीजनेटेड ब्लड ही फ्लो करता है। तो कुल मिलाकर इसको आसान भाषा में समझते हैं, जो हमारा यहाँ पे लेफ्ट ऑट्रियम है उसमें यहाँ पे क्या होता है, हमारा oxygenated blood आता है। वो जब यहाँ पे लेफ्ट वेंट्रिकल में जाता है तो वो यहाँ पे क्या करता है, पंप करता है। पंप करने के बाद वहाँ पे किस में जाता है, मेन आर्टरी में जाता है, और उसमें भी यहाँ पे क्या होता है, oxygenated blood ही होता है। तो अब मैं यहाँ पे बात कर लेता हूँ राइट ऑट्रियम की। तो जो हमारे यहाँ पे राइट ऑट्रियम है वो हमारे यहाँ पे किससे कनेक्टेड है, वो हमारा यहाँ पे है मेन वीन से कनेक्टेड है, जिसको हम यहाँ पे वीना कावा भी बोलते हैं। और इसमें हमारे यहाँ पे क्या होता है, deoxygenated blood होता है। क्या होता है हमारा इसमें यहाँ पे deoxygenated blood होता है, जो कि यहाँ पे बॉडी ऑर्गन्स oxygenated blood को यूज कर लेते हैं और उसके बाद वो यहाँ पे इसको डीऑक्सीजनेटेड कर देते हैं। तो वो यहाँ पे क्या होता है, मेन वीन से होकर राइट ऑट्रियम में जाता है। तो राइट ऑट्रियम में जाने के बाद वो कहाँ पर जाता है, वो हमारे यहाँ पे जाता है राइट वेंट्रिकल में। और राइट वेंट्रिकल यहाँ पे क्या करती है, पुश करके कहाँ पर पहुँचा देती है, पल्मोनरी आर्टरी में पहुँचा देती है। और इसमें यहाँ पे क्या होता है, deoxygenated blood ही होता है। और उसके बाद हम यहाँ पे क्या करते हैं, सी ओ टू जो गैस होती है उसको वहाँ पे क्या करते हैं, रिलीज कर देते हैं। और आपको यहाँ पे दिख रहा होगा जो HEART के बीच में क्या होती है, पार्टीशन होती है, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, इसको हम यहाँ पे क्या बोलते हैं, वॉल पार्टीशन बोलते हैं।
और इसको यहाँ पे क्या बोला गया है, इसको यहाँ पे बोला गया है सेप्टम। क्या बोला गया है इसको यहाँ पे? सेप्टम बोला गया है। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, इसके यहाँ पे जो वॉल पार्टीशन है इसको यहाँ पे क्या बोला गया है, सेप्टम बोला गया है। और इसमें पार्टीशन इसलिए दी जाती है क्योंकि जो oxygenated blood है वो यहाँ पे deoxygenated blood से मिक्स ना हो जाए, क्योंकि अगर यहाँ पे पार्टीशन नहीं होगी दोनों आपस में मिक्स हो जाएंगे और CO2 gas कभी बाहर नहीं निकल पाएगी। तो इसलिए यहाँ पे क्या होता है, वॉल पार्टीशन बीच में लगी रहती है। तो एक तरह से हम यहाँ पे बोल सकते हैं जो HEART है वो हमारे यहाँ पे सिंगल पंप के तरिए काम नहीं करता, वो हमारे यहाँ पे डबल पंप के तरिए काम करता है। जैसे कि यहाँ पे हमारा लेफ्ट ऑट्रियम और लेफ्ट वेंट्रिकल हो गया और राइट ऑट्रियम राइट वेंट्रिकल हो गया, दोनों यहाँ पे क्या करते हैं, एक सेपरेट पंप के तरिए काम करते हैं। तो होप आपको यहाँ पे जो HEART के बारे में मैंने बताया आपको समझ में आ गया होगा। मैं फिर से इसको एक बार सिंपल भाषा में एक्सप्लेन कर देता हूँ। जब हम यहाँ पे क्या करते हैं, लंग से हम यहाँ पे क्या करते हैं, ऑक्सीजन लेते हैं, तो वो यहाँ पे क्या जाती है, पल्मोनरी वेन में जाती है oxygenated blood. फिर वो वहाँ पे लेफ्ट ऑट्रियम में जाती है, लेफ्ट ऑट्रियम पुश करके यहाँ पे लेफ्ट वेंट्रिकल में पहुँचाता है, लेफ्ट वेंट्रिकल यहाँ पे पुश करके मेन आर्टरी में पहुँचाता है। तो वहाँ तक जो हमारा ब्लड होता है वो यहाँ पे ऑक्सीजनेटेड ही रहता है। उसके बाद यहाँ पे क्या होती है, capillaries लगी होती हैं। यहाँ पे क्या लगी होती है, capillaries लगी होती है, जो छोटी-छोटी नसें होती हैं उसको यहाँ पे बोला गया capillaries. तो वो यहाँ पे क्या करती है, सारे बॉडी पार्ट्स या सेल्स को वहाँ पे क्या करती हैं, ऑक्सीजन पहुँचाती हैं। तो जो यहाँ पे बॉडी सेल्स होते हैं वो यहाँ पे क्या करते हैं, oxygenated blood को यूज़ कर लेते हैं और उसको वहाँ पे क्या कर देते हैं, डीऑक्सीजनेटेड कर देते हैं। इसका मतलब जो यहाँ पे वेस्ट प्रोडक्ट रिलीज होता है वो यहाँ पे क्या होता है, कार्बन डाइऑक्साइड होता है। फिर उसके बाद वो यहाँ पे कहाँ पे जाती है, मेन वेन में जाती है। मेन वेन से फिर वो राइट ऑट्रियम में जाती है, राइट ऑट्रियम से पुश होके फिर वो राइट वेंट्रिकल में जाती है और राइट वेंट्रिकल से पुश होके वो कहाँ पर जाती है, पल्मोनरी आर्टरी में जाती है। फिर उसके बाद हम वहाँ पे क्या करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड गैस को रिलीज कर देते हैं। होप आपको यहाँ पे HEART का पूरा समझ में आ गया होगा। अब देख लेते हैं यहाँ पे blood vessels के बारे में। तो अब मैं यहाँ पे बात कर लेता हूँ blood vessels के बारे में कि होता क्या है। जो blood vessels होते हैं उसको हम यहाँ पे नसें भी बोल सकते हैं, hindi में नस बोलते हैं हम उसको। जो blood vessels होते हैं वो एक तरह का यहाँ पे क्या होता है, ट्यूब होता है। तो वो यहाँ पे ब्लड को एक जगह से दूसरी जगह पर पहुँचाते हैं हमारे बॉडी में। और इसमें यहाँ पे क्या होते हैं, तीन तरह के blood vessels होते हैं। कितने तरह के होते हैं, तीन तरह के blood vessels होते हैं। एक होता है हमारा यहाँ पे arteries, दूसरा हमारा यहाँ पे क्या होता है, veins होता है, और तीसरा जो हमारे यहाँ पे होता है capillaries होता है। क्या होता है यहाँ पे, capillaries होता है। अब मैं यहाँ पे बात कर लेता हूँ arteries की। तो arteries का यहाँ पे क्या काम होता है उसके बारे में हम यहाँ पे जान लेते हैं। arteries का काम होता है वो यहाँ पे क्या करता है, HEART से बाकी बॉडी पार्ट्स में क्या करता है, ब्लड को पहुंचाता है। किसके जरिए पहुंचाता है, arteries के जरिए। और जो यहाँ पे arteries होती है वो हमारे यहाँ पे क्या होती है, पूरी बॉडीज में होती हैं और वो सारे बॉडी पार्ट्स में यहाँ पे क्या करता है, ब्लड्स को पहुँचाता है।
arteries जो है वो हम यहाँ पे आंखों से देख नहीं सकते क्योंकि वो यहाँ पे क्या होती है, काफ़ी अंदर की तरफ होती है। अब यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, तो जो यहाँ पे HEART है वो यहाँ पे बाकी बॉडी पार्ट्स को जो ब्लड पहुँचाता है तो वो काफ़ी हाई प्रेशर से पहुँचाता है, जिसकी वजह से जो arteries होती है वो यहाँ पे क्या होती है, काफ़ी थिक होती है और वो इलास्टिक होती है। थिक मतलब वो काफ़ी मोटी होती हैं, उनकी जो वॉल्स होती है वो काफ़ी मोटी होती हैं और वो थोड़ी वहाँ पे क्या होती है, इलास्टिक होती है। इलास्टिक का मतलब जैसे कि हमारे यहाँ पे रबर बैंड होता है, अगर हम उसको थोड़ा खींचते तो वो वहाँ पे थोड़ा खिंच जाता है। तो जब वहाँ पे ब्लड काफ़ी तेज़ी से पहुँचता है, अगर वहाँ पे ब्लड थोड़ा ज़्यादा हो तो वो अपने हिसाब से एडजस्ट कर लेती हैं। तो इसका मतलब जो यहाँ पे arteries होती है वो यहाँ पे क्या होती है, थिक होती है और उनके जो वॉल्स होते हैं वो यहाँ पे क्या होते हैं, इलास्टिक वाले होते हैं, जिसकी वजह से वो यहाँ पे बाकी बॉडी पार्ट्स में आसानी से ब्लड को ले जा सकती हैं। अब मैं आपको यहाँ पे बताना चाहूँगा जो हमारे यहाँ पे मेन आर्टरी होती है, जैसे कि आपको यहाँ पे इस डायग्राम में दिख रहा होगा, ये जो हमारे यहाँ पे क्या है मेन आर्टरी है। तो मेन आर्टरी में जो यहाँ पे ब्लड आता है वो कहाँ से आता है, वो हमारा आता है यहाँ पे लेफ्ट वेंट्रिकल से। कहाँ से आता है, लेफ्ट वेंट्रिकल से आता है। तो आपको पूरा प्रोसीजर तो मैं आपको पहले बता चुका हूँ। तो यहाँ पे होगा क्या, जब हम यहाँ पे ऑक्सीजन लेंगे, किसके जरिए लेंगे, लंग्स के जरिए। तो सबसे पहले कहाँ पर जाएगी, पल्मोनरी वीन में जाएगी, उसके बाद लेफ्ट ऑट्रियम में जाएगी, उसके बाद लेफ्ट वेंट्रिकल में, और उसके बाद यहाँ पे जाएंगी मेन आर्टरी में। तो मेन आर्टरी जो होती है इसमें काफ़ी छोटी छोटी यहाँ पे क्या होती हैं, काफ़ी arteries जुड़ी होती हैं और काफ़ी आर्टरी जो जुड़ी होती है वो यहाँ पे अलग अलग बॉडी ऑर्गन्स की तरफ जाती हैं और उनको वहाँ पे क्या करती हैं, oxygenated blood प्रोवाइड करती हैं। उसके बाद वो यहाँ पे क्या होता है, डीऑक्सीजनेटेड कर देते हैं उस ब्लड को, क्योंकि जब वो उनको यहाँ पे यूज़ कर लेंगे तो वहाँ पे कुछ ना कुछ तो वेस्ट प्रोड्यूस होगा, और जब वो वहाँ पे वेस्ट प्रोड्यूस होगा तो उसकी वजह से यहाँ पे क्या होता है, जो oxygenated blood होता है वो यहाँ पे क्या होता है, डीऑक्सीजनेटेड हो जाता है। पर यहाँ पे एक एक्सेप्शन है, अगर मैं यहाँ पे आर्टरी की बात करूँ तो इसमें यहाँ पे बेसिकली oxygenated blood ही होता है, जैसे कि आपको यहाँ पे दिख रहा होगा। बट एक आर्टरी यहाँ पे ऐसी है जहाँ पर deoxygenated blood होता है, वो है हमारे यहाँ पे पल्मोनरी आर्टरी। तो ये आपको यहाँ पे याद रखना पड़ेगा। क्वेश्चन कभी-कभी पूछ लेता है कि यहाँ पे हमें बताना है कि ऐसी कौन सी आर्टरी है जहाँ पे हमारा यहाँ पे क्या होता है, deoxygenated blood होता है, तो वो हमारा यहाँ पे क्या होगा, पल्मोनरी आर्टरी होगा। अब मैं यहाँ पे बात कर लेता हूँ veins की। तो जो हमारे यहाँ पे veins होती हैं तो यहाँ पे वो क्या काम करती हैं उनके बारे में हम यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। तो इससे पहले हमने यहाँ पे क्या पढ़ा था, arteries के बारे में पढ़ा था, जो कि यहाँ पे क्या करती थी, HEART से बाकी बॉडी पार्ट्स में क्या करती थी, ब्लड को पहुंचाती थी, सर्कुलेट करती थी।
बट जो वीन होती है यहाँ पे क्या काम करती है, जैसे कि यहाँ पे सारे बॉडी पार्ट्स में ब्लड तो पहुँच गए, उसके बाद उन्हें वहाँ पे HEART की तरफ वापस आना है, तो वो वहाँ पे कौन काम करता है, वो वहाँ पे veins काम करती हैं। veins की जो यहाँ पे blood vessels होती है वो यहाँ पे क्या करती हैं, बाकी जो बॉडी पार्ट्स में यहाँ पे ब्लड पहुँचा था उनको वहाँ पे वापसी उसके जरिए लाती हैं। किसके जरिए, veins के जरिए। तो कुल मिला के अगर मैं यहाँ पे veins को डिफाइन करना चाहूँ इंग्लिश में तो हम यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, veins are the blood vessels which carry blood from all the parts of the body back to the heart. तो कुल मिला के veins का यहाँ पे क्या काम होता है, जितने भी बॉडी पार्ट्स में जो ब्लड प्रोवाइड किया गया था उनको वापस लाना, किसके जरिए, veins के जरिए। veins एक तरह के यहाँ पे क्या है, blood vessels हैं। जैसे कि arteries तो हमारे यहाँ पे डीप स्किन में पाई जाती है, हमें यहाँ पे दिखाई नहीं देती, जबकि जो यहाँ पे वीन होती है वो हमें यहाँ पे दिखाई देती है। आपने देखा होगा, तो आपने देखा होगा जो हमारी हथेली में जो यहाँ पे veins होती हैं, जिसको यहाँ पे नस बोल सकते हैं, वो ग्रीनिश ब्लू कलर की होती है। कौन सी कलर की होती है वहाँ पे, ग्रीनिश ब्लू कलर की होती है। और वो कौन सी होती है, वो यहाँ पे veins होती हैं। तो जो यहाँ पे veins की वॉल्स होती है वो यहाँ पे काफ़ी पतली होती है, वो यहाँ पे arteries की तरह मोटी इसलिए नहीं होती क्योंकि जब HEART यहाँ पे ब्लड पहुँचाता है तो वो काफ़ी हाई प्रेशर के जरिए पहुँचाता है, बट जब ब्लड यहाँ पे वापस आता है तो वो काफ़ी धीरे धीरे आता है, जिसकी वजह से जो veins होती है उनकी जो वॉल्स होती है वो यहाँ पे क्या होती है, काफ़ी पतली होती हैं और वो सिर्फ यहाँ पे एक ही डायरेक्शन में फ्लो करती हैं, एक तरह के ये वॉल्व के जरिए काम करती हैं। जैसे कि आपने देखा होगा हम ट्वेंटी को खोलते हैं तो पानी जो होता है सिर्फ एक ही डायरेक्शन में फ्लो करता है, ऐसा तो नहीं है वो वापसी चला जाता है। तो कुल मिला के यहाँ पे क्या करती है, जो veins होती है वो यहाँ पे वॉल्व्स के जरिए काम करती हैं और एक ही डायरेक्शन में फ्लो करती है, बैक फ्लो कभी नहीं करती हैं। तो यहाँ पे होता क्या है, मेन आर्टरी यहाँ पे क्या करती है, oxygenated blood को कैरी करती है, उसके बाद सारे बॉडी ऑर्गन्स पे पहुंचाती है, उसके बाद वो ब्लड वहाँ पे क्या होता है, deoxygenated होता है और कहाँ पर जाता है, मेन वीन में जाता है। मेन वीन मतलब यहाँ पे क्या होती है, छोटी छोटी काफ़ी सारी veins होंगी जो यहाँ पे क्या करेंगी, उस ब्लड्स को वापस लाएंगी HEART की तरफ। तो उसके बाद कहाँ पर जाता है, राइट ऑट्रियम में, राइट ऑट्रियम से फिर कहाँ जाएगा, राइट वेंट्रिकल में, उसके बाद कहाँ पर जाएगा, पल्मोनरी आर्टरी में, उसके बाद हम यहाँ पे सी ओ टू गैस रिलीज कर देंगे। तो यहाँ पे भी आपको एक एक्सेप्शन दिखेगा, जो हमारे यहाँ पे वीन होता है वो यहाँ पे ज़्यादातर क्या कैरी करके चलते हैं, deoxygenated blood कैरी करते हैं। बट यहाँ पे एक वीन ऐसा है जो यहाँ पे oxygenated blood कैरी करता है, वो है हमारा यहाँ पे पल्मोनरी वीन। तो ये भी आपको यहाँ पर ध्यान में रखना होगा। अब मैं यहाँ पे बात कर लेता हूँ capillaries की। तो capillaries आपको इस डायग्राम में नहीं दिख रहा होगा। तो capillaries कहाँ पर होता है, जो यहाँ पे सारे बॉडी ऑर्गन्स को क्या करता है, oxygenated blood पहुंचाता है और उसके बाद बैक लाके कहाँ पर देता है, मेन वीन में प्रोवाइड करता है। तो यहाँ पे क्या होता है, capillaries लगी होती है। तो यहाँ पे आप बॉडी ऑर्गन्स की जगह आप यहाँ पे लिख सकते हैं क्या, capillaries.
तो अब यहाँ पे मैं capillaries को डिटेल में बताऊंगा कि capillaries होते क्या हैं। तो capillaries वो होती है जो यहाँ पे arteries और veins को आपस में कनेक्ट करती हैं। जैसे कि आपको दिख रहा होगा इस साइड यहाँ पे हमारे क्या है, arteries है, और इस साइड हमारे यहाँ पे क्या है, वीन है। तो कुल मिला के अगर मैं इसका यहाँ पे एक सिंपल सा डायग्राम बनाना चाहूँगा तो हम बना सकते हैं। तो मान लो कि इस साइड आपको यहाँ पे arteries दिख रही है, तो इस साइड मैं यहाँ पे arteries बना देता हूँ। ये हमारे यहाँ पे क्या है, arteries है, और बीच में हमारे यहाँ पे क्या है, capillaries है। ये हमारे यहाँ पे क्या है, capillaries है, और उसके बाद यहाँ पे क्या है, हमारी मेन वीन है। तो इसको हम यहाँ पे सिंपल लिख सकते हैं, ये हमारे यहाँ पे क्या है, वीन है, और बीच में हमारे यहाँ पे क्या है, capillaries है। ये हमारे यहाँ पे क्या है, capillaries है। तो जो हमारे यहाँ पे वीन होता है इसमें बेसिकली क्या होता है, हमारा deoxygenated blood होता है। क्या होता है यहाँ पे, डीऑक्सीजनेटेड क्या होता है, ब्लड होता है। और जो हमारे यहाँ पे arteries होता है इसमें हमारे यहाँ पे क्या होता है, oxygenated blood होता है। तो यहाँ पे होता क्या है, जैसे कि यहाँ पे arteries से oxygenated blood capillaries में जाती है, और capillaries जो होता है काफ़ी बॉडी पार्ट से क्या होता है, कनेक्ट होता है। क्या होता है, बॉडी ऑर्गन से कनेक्ट होता है। तो वो बॉडी ऑर्गन्स यहाँ पे कौन-कौन से होते हैं, जैसे कि हेड हो गया, चेस्ट हो गया, आर्म्स हो गया, स्टमक हो गया, इंटेस्टाइन हो गई, लीवर हो गया, किडनीज हो गया, और यहाँ पे लेग्स हो गए। तो कुल मिला के इन बॉडी ऑर्गन्स में यहाँ पे क्या होती है, oxygenated blood आता है, और ये बॉडी ऑर्गन्स oxygenated blood को यूज़ करके उसको यहाँ पे क्या कर देते हैं, डीऑक्सीजनेटेड कर देते हैं। तो वो बॉडी ऑर्गन्स को कौन कनेक्ट करता है, वो बॉडी ऑर्गन्स को जो कनेक्ट करता है वो यहाँ पे कौन कनेक्ट करता है, capillaries करती हैं। तो जब यहाँ पे capillaries में यहाँ पे क्या होता है, deoxygenated blood पहुंच जाता है, तो वो यहाँ पे किस में पहुंचा देती हैं, वो वहाँ पर मेन वीन में पहुंचा देती हैं। उसके बाद राइट ऑट्रियम में जाता है, उसके बाद राइट वेंट्रिकल में जाता है, उसके बाद पल्मोनरी आर्टरी में जाता है, और फिर हम उसको वहाँ पे क्या करते हैं, सी ओ टू के जरिए रिलीज कर देते हैं। तो होप आपको यहाँ पे capillaries के बारे में भी समझ में आ गया होगा। होप आपको जो यहाँ पे circulatory system है इसके बारे में समझ में आ गया होगा। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक की तरफ।